सो हेलो ट्रेडर्स, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel stock market hours में। तो आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले एक्सपायरी के trades के बारे में, <clears throat> उनके पीछे का क्या लॉजिक था वो भी आज के वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। ओके, तो यहाँ पे मैं जब इंट्राडे करता हूँ तो यहाँ पे इंट्राडे में मैं कौन से levels as a important level mark करके रखता हूँ, तो जो प्रीवियस डे का जो हाई और लो होता है वो एज अ इंपॉर्टेंट लेवल में मार्क करके रखता हूँ। तो प्रीवियस डे का जो हाई था वो 41,610 के आसपास का एक हाई था। ओके, तो मार्केट ने यहाँ पे क्या किया, तेरह तारीख को यहाँ पे जो पहली कैंडल बनी थी नौ पंद्रह की, वो रेड कैंडल बनी थी। ओके, तो वो रेड कैंडल कहाँ तक गिरी थी, तो अगर आप यहाँ पे प्रीवियस स्विंग का जो लो था वो मार्क करके रखोगे तो यहाँ पे सिमिलर लेवल पे मार्केट ने एक support लिया है। ओके, तो ये लेवल पे support लेने के बाद में मार्केट ने क्या किया, 41,611 का यानी 12 तारीख का जो हाई था वो मार्केट ने ब्रेक किया। ओके, तो नौ बज के तीस मिनट की कैंडल ने यहाँ पे ब्रेकआउट दिया था अप साइड में। तो ये कैंडल पे हम लोग ने एंट्री ली थी। एंट्री लेने के बाद में जो हमारा stoploss था वो कौन सी लेवल का था, तो यहाँ पे अगर आप मार्क करोगे तो 41,550 के आसपास का हमारा stoploss था। तो ये index पे अगर आप कैलकुलेट करोगे तो ये ऑलमोस्ट हमारा 60 पॉइंट का stoploss हो गया। ओके, जो Target था हमारा वो कौन सी लेवल का था, तो नौ बज के पंद्रह मिनट की जो कैंडल थी उसका जो हाई है वो एज अ Target पकड़ के चल रहे थे हम लोग। 41,691 की जो लेवल है वो एज अ Target पकड़ के चल रहे थे हमारा फर्स्ट वाला। बट मार्केट ने यहाँ पे क्या किया है, तो यहाँ पे अगर आप देखोगे मोमेंटम में था मार्केट, तो यहाँ पे जो प्रीवियस जो कैंडल गिरी थी उसका लो जब तक ब्रेक नहीं होता तब तक हम लोग वो stoploss रहता है हमारा वो ट्रेल करते जाते हैं। ओके, तो यहाँ पे मार्केट ने एक अच्छा खासा मोमेंटम दिया था अपसाइड में। तो हम लोग एग्जिट कहाँ पे हुए थे, तो 41,750 की लेवल के आसपास हमारा एग्जिट था। ओके, तो ये लेवल के आसपास हमारा एग्जिट हो गया। ओके, तो ये trade में हम लोग ने ऑलमोस्ट यहाँ पे 130 पॉइंट कवर किए थे index केस पे। ओके, तो ये trade होने के बाद में मैंने सेकेंड जो trade ली थी वो मैंने एज ए शॉर्ट भी अपलोड किया था। तो अगर आपने वो शॉर्ट देखा होगा तो आपको पता होगा कि मैंने ये वाला जो लेवल है वो हम लोग ने शॉर्ट में डिस्कस किया था। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो मार्केट ने एक अच्छा खासा ट्रायंगल पैटर्न फॉर्म किया था यहाँ पे। ओके, तो ये ट्रायंगल का support हो गया, मार्केट ये लेवल पे support ले रहा था और जो resistance वर्क कर रहा था तो ये वाले लेवल पे एक मार्केट resistance ले रहा था। ओके, तो ये लेवल पे कहाँ पे एंट्री थी, तो जो न्यू ट्रेडर्स होते हैं वो क्या करते हैं, यहाँ पे जब ब्रेकआउट आता है वो टाइम पे वो एंट्री लेते हैं। ओके तो वो एंट्री कहाँ पे लिए होते हैं? तो यहाँ पे अगर आप मार्क करोगे तो ये वाली जो कैंडल है, बारह बज के फिफ्टी फाइव मिनट की जो कैंडल है, वहाँ पे न्यू ट्रेडर्स ने एंट्री ली होगी। ओके तो हम लोग यहाँ पे वेट करते हैं पुल बैक का। ओके तो यहाँ पे पुल बैक का जब वेट करने के बाद में हमें वो पुल बैक भी मिला था। तो ये पुल बैक मिलने के बाद में यहाँ पे कब हम लोग ने एंट्री की थी तो मार्केट यहाँ से ब्रेकआउट दिया। ब्रेकआउट देने के बाद में मार्केट ने पुल बैक दिया। पुल बैक देने के बाद में सिमिलर लेवल पे मार्केट support ले रहा है। जो एज ए resistance वर्क कर रहा था लेवल, वो एज ए अभी support वर्क कर रहा है। तो ये जब ग्रीन कैंडल बनी थी, तेरह बज के पंद्रह मिनट की जो कैंडल है वो जब फॉर्म हुई थी यहाँ पे, वो टाइम पे हम लोग ने एंट्री ली थी। ओके तो ये एंट्री लेने के बाद में जो हमारा stoploss था वो कौन सी लेवल का था, तो ये वाला हो गया हमारा stoploss forty one thousand six hundred and forty seven की जो लेवल है वो हमारा stoploss हो गया। तो हमारा जो एंगल के बेस पे हमारा जो Target निकल के आ रहा था वो कौन सी लेवल का था, तो जो प्रीवियस स्विंग का जो हाई था वो एज ए Target पकड़ के हम लोग चल रहे थे। यानी ये ट्रायंगल का जो पहला वाला हाई था forty one thousand eight hundred की लेवल का, तो वो एज ए Target पकड़ के हम लोग चल रहे थे। ओके, बट मैंने यहाँ पे एग्जिट नहीं लिया। उसके पीछे का लॉजिक क्या था, तो वन डे टाइम फ्रेम पे जो Target निकल के आ रहा था तो वो फोर्टी टू थाउजेंड की लेवल का था। ओके, तो ये वाला जो Target था वो निकल के आ रहा था, तो इसीलिए मैं पेशेंसली वेट कर रहा था मार्केट को अपसाइड में जाने के लिए, क्योंकि मेरे को पता था कि ये जो गैप था फोर्टी टू थाउजेंड की जो लेवल का गैप था वो फिल होगा, तो इसीलिए मैं पेशेंसली वेट कर रहा था ये लेवल को अचीव करने के लिए। तो हम लोग ने यहाँ पे पोजीशन होल्ड करके रखी थी, क्योंकि हम लोग ने हायर टाइम फ्रेम पे भी देखा था मार्केट कौन सी लेवल तक जा सकता है। ओके, मार्केट अगर इस ये लेवल के नीचे आता तो मैं यहाँ पे एग्जिट होता ब्रेक इवन पे, नो प्रॉफिट नो गेन पे, बट यहाँ पे हम लोग ने पोजीशन होल्ड करके रखी थी मार्केट में। तो मार्केट ने एक अच्छा खासा अप मूव दिया है, तो फोर्टी टू थाउजेंड की लेवल भी मार्केट ने ब्रेक करने के बाद में forty two thousand two hundred की लेवल तक मार्केट गया। ओके, तो यहाँ पे हम लोग ने कौन सी लेवल पे एग्जिट लिया था, तो यहाँ पे हम लोग ने जो एग्जिट लिया था वो ये कैंडल पे हम लोग ने एग्जिट लिया था। कौन सा लेवल है, forty two thousand one hundred and fifty की जो लेवल है उसके आसपास हमारा एग्जिट था। क्यों एग्जिट था, क्योंकि यहाँ पे मार्केट ने मोमेंटम ब्रेक किया। यहाँ पे अगर आप जूम करके देखोगे तो ये वाले सेकेंड जो कैंडल थी उसकी पंद्रह बज के बीस मिनट की जो कैंडल है उसने प्रीवियस कैंडल का लो ब्रेक किया है, इसलिए हम लोग वहाँ पे एग्जिट हो गए थे। ओके, तो इस तरह से हम लोग trade को एग्जीक्यूट करते हैं। अगर मार्केट ऊपर जाने वाला होगा तो ही हम लोग होल्ड करते हैं, नहीं तो Target आने के बाद में हम लोग यहाँ पे एग्जिट हो जाते हैं। हमें पता था कि फोर्टी टू थाउजेंड तक जाएगा मार्केट, इसीलिए हम लोग ने वो पोजीशन होल्ड की थी, नहीं तो फोर्टी वन थाउजेंड एट हंड्रेड के लेवल पे हम लोग एग्जिट हो जाते हैं। ओके, तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you.